जय हिंद साथियों, ALP और Technician से संबंधित न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल छपा हुआ है। हम लोग देखने वाले हैं क्या कुछ उसमें लिखा है। लेकिन वहीं ALP और Technician अगर दोनों का वैकेंसी ऐड कर दिया जाए तो 14,840 टोटल वैकेंसी बनते हैं और इन वैकेंसी के लिए 40 लाख अभ्यर्थियों में मुकाबला आपको देखने को मिलेगा। वहीं अगर आप लोगों को बता दें कि ALP में कितना total form fill up है और Technician में, तो इस आर्टिकल के जरिए आप लोगों को कंफर्म पता चल पाएगा कि वास्तविक में total form fill up technician में और ALP में कितना है। जैसा कि ALP में आप लोगों को पता है 19 लाख में बस थोड़ा सा कम है, ठीक है, नहीं तो 19 लाख के अप्रोक्स आपका ALP में total form fill up हुआ है। तो वहीं 21 लाख और तीस हज़ार के अप्रोक्स आपका जो है total form fill up यहाँ पे Technician में देखा गया है, ठीक है। इस आर्टिकल के माध्यम से आप लोगों को ये कंफर्म हो चुका है कि 21 लाख प्लस जो है total form fill up technician में हुआ है। ओके, और अगर आप लोगों को बता दें कि ये एग्जाम सेंटर कहाँ पे क्या बनेगा ALP और Technician का, ये भी बताएंगे। और ALP का जो है सीबीटी वन का एग्जाम कब होगा इसके बारे में भी बताएंगे आप लोगों को। वहीं अगर आप रेलवे के किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो कृपया वीडियो को लाइक कर ले और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि आने वाले जितने भी अपडेट है सबसे पहले आपको मिल सकें। तो यहाँ पे न्यूज़पेपर में जो कुछ भी आर्टिकल छपा हुआ है पहले हम लोग उसके बारे में देखते हैं। ALP और Technician के 14,840 पद के लिए 40 लाख अभ्यर्थियों में मुकाबला। और यहाँ पे अगर हम लोग नीचे और थोड़ा आते हैं तो यहाँ पे लिखा है रेलवे में सहायक लोको पायलट यानी कि ALP व Technician पदों के लिए जल्द ही भर्ती परीक्षाओं के आयोजन होंगे, ठीक है। जल्द ही भर्ती परीक्षा जो है उसका आयोजन किया जाएगा कि फला डेट से आपका एग्जाम होना तय है, ठीक है। अजमेर मंडल सहित देश भर के रेलवे मंडल में ALP और Technician के इतना पदों के लिए 40 लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं। ऐसे में एक पद के लिए दो सौ उनहत्तर अभ्यर्थियों के बीच में मुकाबला रहेगा, यानी कि पर सीट कंपटीशन की यहाँ पे बात किया जाए तो दो सौ उनहत्तर के अप्रोक्स आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। पर सीट कंपटीशन यहाँ पे दिया गया है अगर दोनों का टोटल वैकेंसी ऐड कर लिया जाए। और आगे देखते हैं यहाँ पे प्रतिपद यह संख्या और बढ़ सकती है, कारण अभी फाइनल आंकड़े आना बाकी हैं। रेलवे द्वारा इस साल जारी इस साल जनवरी से ही नई भर्तियों की सौगात देने का सिलसिला शुरू कर दिया था। बिल्कुल सही है, जनवरी में ही आपका वैकेंसी ALP का आया था, ठीक है, असिस्टेंट लोको पायलट का। और आगे देखते हैं, इस बार ALP और Technician पदों के लिए अलग-अलग विज्ञापन जारी कर आवेदन मांगे गए थे, यानी कि दोनों का अलग-अलग सेपरेट वैकेंसी निकाला गया था। जैसा कि पता है कि दोनों का सिलेबस भी अलग है, तो एक ही भर्ती में ना करवा के दोनों को अलग-अलग करवाया गया है। फिर रेलवे के आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक यहाँ पे दोनों ही पदों के लिए आरंभिक तौर पर 40 लाख से अधिक आवेदन मिले हैं, ठीक है। यहाँ पे स्पष्ट आपका बता चुका है कि यहाँ पे 40 लाख आवेदन मिले हैं। और आगे देखें तो इनकी संख्या में कुछ और बढ़ोतरी की संभावना भी है, थोड़ा बहुत बढ़ सकता है, हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार, लाख तक बढ़ जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं बढ़ने वाला है।
ALP पदों के लिए आरआरबी मुंबई परीक्षा व आयोजन परीक्षा का आयोजन कराएगा, ठीक है। इसकी तैयारी जारी है। जून और अगस्त माह में ALP पदों के लिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी सीबीटी फर्स्ट जो है यहाँ पे आयोजित किया जाएगा, यानी जून और अगस्त माह में। लेकिन यहाँ पे आपको बता दें ये ऐसा क्यों लिखा गया है यहाँ पे, क्योंकि आपका जो है इसी में एग्जाम होना है ALP और Technician का, ALP पदों के लिए, ठीक है, सॉरी ALP पदों के लिए यहाँ पे होना है जून से अगस्त। तो आपको बता दें जून के लास्ट में स्टार्ट होगा और उसके बाद में अगस्त के जो है स्टार्टिंग वीक में ये जो है पेपर आपका ख़त्म हो जाएगा। यानी कि टाइम आपको डेढ़ महीने का मान के चलिए कि लगने वाला है, क्योंकि कैंडिडेट काफ़ी ज़्यादा हैं, तो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने में कई शिफ्ट लगेंगे और कई दिन भी लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। और आगे हम लोग देखें, माना जा रहा है कि इस महीने के अंत तक परीक्षा का विस्तृत कार्यक्रम जारी किया जा सकता है। इस भर्ती परीक्षा व सेकंड सीबीटी सितंबर 2024 में प्रस्तावित है। यानी कि कैलेंडर में जो दिया गया है सीबीटी सेकंड का सितंबर में डेट है, यानी कि अगस्त के बाद सितंबर, आपको एक महीने का एटलीस्ट इतना टाइम मिलेगा, बहुत होगा डेढ़ महीने का मिल जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं मिलने वाला है। इसलिए अभी आप कमर कस लीजिए, तैयारी में लग जाइए, ठीक है। अगर आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ चाहिए तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप जाके ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसमें बहुत सारे बुक के पीडीएफ हैं जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिए जा रहे हैं, बिल्कुल उनका चार्ज नहीं लिया जा रहा है, ठीक है दोस्तों। तो आप इसके लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि आपके ही लिए दिन रात काम करते हैं, ठीक। और जैसे भी कुछ भी सूचना आएगा सबसे पहले आपके पास पहुंचाएंगे। और यहाँ आगे हम लोग देखें, इस भर्ती भर्ती परीक्षा में जो सीबीटी है 2000 सितंबर 2024 में प्रस्तावित है। इसके बाद एप्टीट्यूड टेस्ट नवंबर 2024 में होगा, ठीक है। और आगे शॉर्ट लिस्टेड जो है इसके बाद में, और उसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नवंबर दिसंबर में प्रस्तावित है। यानी कि नवंबर दिसंबर तक आपका सब कुछ कंप्लीट करवा लिया जाएगा ALP का, फिर आपका जनवरी में वैकेंसी आ जाएगा। कि सीबीटी वन का जो है ये exam date कब कंफर्म हुआ, तो सीबीटी वन का जो exam date है आपका वो आप लोग मान के चलिए कि जून, जून के लास्ट वीक तक, ठीक है, जून के लास्ट वीक तक एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। और उसके बाद में यहाँ पे अगस्त, अगस्त के जो है यहाँ पे फर्स्ट वीक से, फर्स्ट वीक में ही ख़त्म हो जाएगा एग्जाम। यानी कि मान के चलिए यहाँ पे डेढ़ मंथ का आपका टाइम लगने वाला है, इससे नीचे नहीं लगेगा लगेगा क्योंकि कैंडिडेट बहुत ज़्यादा हैं। यानी कि 19 लाख कैंडिडेट का एग्जाम कंडक्ट करवाना इतना कम समय में पॉसिबल नहीं है, कम से कम एक से डेढ़ महीना आपका लगेगा। और यहाँ पे बात करें exam center के बारे में, तो exam center कहाँ पे क्या होगा, तो पहली बात यहाँ पे अगर ALP की बात किया जाए, ठीक है, ALP की बात किया जाए तो पहले आपका सीबीटी वन होगा, सीबीटी टू होगा, उसके बाद में आपका साइको टेस्ट होगा, ठीक है, साइको टेस्ट होगा, उसके बाद में आपका डीवी कराया जाएगा। <clears throat> तो जो है C B T one, C B T one आपका 150 किलोमीटर के अप्रोक्स रहेगा, इसी के आसपास रहने वाला है। और पिछली बार वाला आप ग्रुप डी का देखे ही हैं, या N T P C, A L P का, सभी का ऐसे ही दिया गया था। और इसमें सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी दिया जाता है पहली बात फीमेल को, यानी फीमेल पहले दिए जाते हैं प्रायोरिटी, उसके बाद में यक्स सर्विसमैन को, उनको पास में ही रखा जाता है। बाकी नॉर्मल जितने कैंडिडेट होते हैं उनको लिया जाता है। नॉर्मल कैंडिडेट में जितने लोग इसमें फिलअप हो सकते हैं, जितना सेंटर में आ, सीट खाली है, उसके बाद में जैसे कुछ लोग बचते हैं, तीन लाख चार लाख लोग बचते हैं, ठीक है, तो उनको थोड़ा आउट में भेज दिया जाता है। बस यही प्रोसेस है। और उसके बाद में जब यहाँ पे ग्रेड टू के जो सी बी टी टू होगा एग्जाम, ठीक है, सी बी टी टू का एग्जाम जो होगा, ये आपका जो जोन आप सेलेक्ट किए हैं, मुंबई जोन सेलेक्ट किए हैं मुंबई में होगा, इलाहाबाद चूज किए हैं इलाहाबाद में होगा, सिकंदराबाद से भरे सिकंदराबाद होगा, जैसा जोन आपका सिलेक्शन होगा वहीं पे आपका ये एग्जाम कराया जाएगा। अब यहाँ पे बात करें साइको का, साइको भी आपका सेंटर पे वहीं होगा, ठीक है, जो सिलेक्टेड जोन है आपका, जो जोन आप सेलेक्ट किए हैं। और जो सी बी टी वन है ये आपका होम डिस्ट्रिक्ट में होने वाला है, 150 किलोमीटर के रेंज में, इसके बारे में बता ही दिए हैं। डी बी भी आपका वहीं पे होगा जो जोन आप सेलेक्ट करते हैं। अब यहाँ पे बात करें हम लोग Technician के बारे में, तो यहाँ पे Technician की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, Technician की अगर हम लोग बात करें तो Technician का एक ही एग्जाम होना है, ठीक है, एक ही सी बी टी होना है, ये आपका 150 किलोमीटर के रेंज में ही रहेगा। पहले प्रायोरिटी फीमेल को दिया जाएगा, फिर एक सर्विसमैन को, हैंडीकैप वगैरह को, इन सबको दिया जाएगा जो आ, मतलब जाने में दूर सक्षम नहीं है। फिर उसके बाद में नॉर्मल जो मेल कैंडिडेट हैं उनको फिलअप किया जाएगा, कुछ लोग बच जाएंगे उनको थोड़ा बाहर भेज देता है 300-400 किलोमीटर के आसपास। बस यही इसका exam center का प्रोसेस है। और कुछ आप लोगों का डाउट है तो आप लोग कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। और आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आने वाले जितने भी अपडेट हैं आपको मिल सके, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.